अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो ये है गोल्ड का chart, again no range nothing. कल भी दो बार दो हज़ार उनतालीस डॉलर के आसपास के हाइस बनाए और अगेन दो हज़ार उनतीस के आसपास के लोज बनाए। अभी वापस से 2031 के आसपास चल रही है। जिस तरीके से गोल्ड का पैटर्न है तो आप समझोगे 2039 के वापस हाई बनेगा, फिर 2027-28 के आसपास आ जाएगी, फिर डेटा के टाइम पे थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर पूरा दिन काम ऐसे ही होता रहेगा। बहुत ही सुस्त माहौल हो गया है गोल्ड प्राइसेस का। सुस्त माहौल इस इसलिए भी हो सकता है कि डेटा ड्रिवन मार्केट है। फेडरल रिजर्व ने कह दिया है कि वो जब तक डेटा नहीं देखेंगे कि इन्फ्लेशन नीचे आ रही है तब तक कोई रेट कट करने का उनका इरादा नहीं है। बाकी एक दूसरा इम्पोर्टेंट डेटा आज है, यूएस के प्रीलिम जीडीपी डेटा है। एक्चुअल जीडीपी तो नहीं है बट प्रीलिम जीडीपी भी एक अच्छा इम्पोर्टेंट इंडिकेटर होता है मार्केट के लिए। तो 7 बजे डेटा है प्रीलिम जीडीपी का। उसके बाद 9 बजे क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री है, अगर आप क्रूड ऑयल में काम करते हो तो। फिर 10, 10:30 और 11 बजे दो एफओएमसी मेंबर की स्पीच है। ध्यान रखिएगा, इस हफ्ते काफ़ी एफओएमसी मेंबर की स्पीचेस हैं, कुछ भी बोलेंगे तो ऊपर नीचे मार्केट रिएक्ट कर सकती है। बाकी मेन डेटा जो है कोर पीसी इंडेक्स का जी डेटा जिसको फेडरल रिजर्व फॉलो करता है और इन्फ्लेशन को नापने के लिए यूज़ करता है, वो आएगा कल 7 बजे। कल इंशाल्लाह लाइव स्ट्रीम करेंगे 7 बजे, तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब करके रखा है आपने। फ़िलहाल गोल्ड 2031 डॉलर के आसपास चल रहा है। ज़्यादा रेंज तो नहीं है गोल्ड प्राइसेस के अंदर। रेंज जो आएगी वो आएगी जब डेटा आएगा, तो उसी के टाइम की जो रेंज आएगी वो आएगी। बाकी गोल्ड प्राइसेस जो है वो फॉलो थ्रू नहीं कर रहे हैं। फॉलो करना चाहिए, फॉलो थ्रू होना चाहिए। सिल्वर में फॉलो थ्रू आ रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली गोल्ड में नहीं आ रहे हैं। गोल्ड का आपको डेली चार्ट दिखेगा, कल भी कोई फॉलो थ्रू नहीं आया, कल भी एक डोजी बना के ही बंद हुआ है। अभी भी अनडिसाइडेड मार्केट है। डोजी चार्ट पे आने का मतलब है अनडिसाइडेड है ट्रेडर्स कि मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। ध्यान रखिएगा, अभी भी बहुत ही एक जिसे कहते हैं ना न्यू ईयर के टाइम पे जो मार्केट चलती है वैसी मार्केट चल रही है कि 10-11 डॉलर ऊपर, 10-11 डॉलर नीचे, और फिर जो है अपनी क्लोजिंग जो है ओपनिंग के आसपास कर दो।
तो जब तक मार्केट का रेंज ब्रीच नहीं होगा तब तक ऐसा ही रहेगा। रेंज ब्रीच होने का मतलब यह है कि अगर दो हज़ार उनतालीस चालीस चल जा रही है तो नेक्स्ट डे दो हज़ार पचास जानी चाहिए, या फिर दो हज़ार बीस जा रही है तो नेक्स्ट डे दो हज़ार दस या दो हज़ार डॉलर जानी चाहिए। ऐसा नहीं हो रहा है। रेंज मार्केट की अभी भी एक बंधी हुई रेंज है, थोड़ी सी रेंज खुलेगी डेटा के बाद। अब यह है कि डेटा के टाइम पे तो रेंज आ जाती है, पंद्रह बीस डॉलर का कारोबार हो जाता है, बट उसके बाद फॉलो थ्रू नहीं होता। चलिए देखते हैं कब तक नहीं होता है, कब तक बचेगा ये भी देखते हैं। सपोर्ट है आज का दो हज़ार अट्ठारह डॉलर का, रेजिस्टेंस है दो हज़ार बयालीस डॉलर का। फ्लैट ही है गोल्ड का ट्रेंड, थोड़ा कुछ रेंज ब्रीच हो और उसके नीचे सस्टेन हो तो कुछ ज़रूर आगे लेवल्स आएंगे। चलते हैं सिल्वर पे। सिल्वर में कुछ अच्छी रेंज नज़र आ रही है। सिल्वर में अगर आप डेली चार्ट उठा के भी देख लोगे तो भी आपको दिखेगा कि रेंज है। तेईस चालीस से ऑलरेडी बाईस चालीस आ चुका है चार पाँच दिन की ट्रेडिंग सेशन में। और इसके अंदर भी विक्स बहुत बड़ी बड़ी नज़र आ रही हैं। हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आपको हायर फ्रेम के चार्ट में ज़्यादा विक्स दिखती हैं तो इसका मतलब है काफ़ी वॉलेटिलिटी है मार्केट के अंदर। हायर चार्ट काउंट में बॉडीज़ अगर ज़्यादा होती हैं तो इसका मतलब स्टेबल है वो चीज़। अगर ज़्यादा बड़ी बड़ी विक्स दिखती हैं तो इसका मतलब है बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है। इसमें भी विक्स दिख रही हैं ज़्यादा, तो ख्याल रखिएगा वॉलेटिलिटी है और वॉलेटिलिटी रहेगी जब तक गोल्ड अपनी चाल क्लियर नहीं करेगा तब तक। बाईस पैंतालीस के आसपास क्या अभी फ़िलहाल चल रही है, वीक जोन में ही है ये। कल बाईस पचास का मैंने आपको सपोर्ट दिया था, आज का सपोर्ट है बाईस डॉलर बीस सेंट का, रेजिस्टेंस है आज का बाईस डॉलर सत्तर सेंट का। ट्रेंड वीक है इसका, बाईस सत्तर तोड़े तो कुछ सेलर्स को फोड़े। चलिए आते हैं क्रूड ऑयल पे। क्रूड ऑयल ने भी काफ़ी परेशान करके रखा है। एक बहुत ही अच्छी बाइंग बनी थी इसकी लास्ट वीक, बट अनफॉर्चुनेटली इसने कुछ उसको इज्जत नहीं दी और इसने उसकी इज्जत की धज्जियाँ उड़ाने के बाद अब ऊपर आया है। एक अच्छा चार्ट इसका बना था, बहुत ही अच्छी बाइंग बनी थी, बट अनफॉर्चुनेटली ये आप देख सकते हो कितने विक्स आपको दिखाई दे रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि विक्स का खेल बहुत पुराना है। नए नई ये जो विक्स ये हाई बनाया, फिर उसके नीचे लो बनाया, फिर ऊपर रिकवरी, फिर लो। अभी भी थोड़ा सा ये हाइस थोड़े ब्रीच हों 79 के ऊपर का, तो एक क्लैरिटी क्रूड ऑयल के अंदर और अच्छी मिल सकती है। पोजिशनल की बात कर रहा हूँ मैं, इंट्राडे की बात नहीं कर रहा हूँ। इंट्राडे में तो फ़िलहाल पॉजिटिव में ही है। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है 77.50 का, रेजिस्टेंस है आज का 79.50 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव बना हुआ है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब यूरो की तरफ। यह है यूरो, कल तकरीबन बासठ तिरसठ के आसपास का हाई बनाया था यूरो ने। अभी फ़िलहाल चल रहा है 836, 830 के आसपास का एक अच्छा सपोर्ट है। अज्यूमिंग कि वो ब्रीच हो गया है तो उसके बाद के लेवल्स मैं आपको दे देता हूँ, बट ध्यान रखिएगा 830 का एक अच्छा सपोर्ट यूरो के अंदर है। तो आज का 830 के बाद के सपोर्ट आएगा 800 का, रेजिस्टेंस है 865 का। ट्रेंड इसका फ्लैट बना हुआ है, तो रखिएगा ख्याल। ब्रिटिश पाउंड पे आ जाते हैं, 2670 के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव जोन में ही है ये जब तक 2650 बरकरार है। रेजिस्टेंस इसका देख लेते हैं, resistance must have change. Resistance है आज का 2710 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव ही है, बट 2650 ब्रीच होता है तो ज़रूर नीचे जा सकता है। चलते हैं बिटकॉइन की तरफ। 56,900 चल रही है, पॉजिटिव जोन में ही है, इसको तो कोई चेंज कर सकते हैं क्या हम? 53,400 का सपोर्ट है आज का, 57,500 का रेजिस्टेंस कल मैंने आपको दिया था और आप कल के हाई देख सकते हो, सत्तावन छः सौ के ही हाई है। कोई भी बॉडी 57,500 के ऊपर नहीं है, सत्तावन साढ़े तीन सौ की ही है बस। एक विक ज़रूर आपको गई थी। Resistance is same, nothing have change in resistance. Ethereum देख लेते हैं, 3240 के आसपास चल रहा है।
बत्तीस पिचासी का कल हमारा रेजिस्टेंस था, अगेन नो बॉडी। बत्तीस सत्तर तक की बॉडीज़ हैं। बत्तीस पिचासी भी एक बार ही क्लिक किया था, अभी बत्तीस चालीस के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस है तीन हज़ार नब्बे का, रेजिस्टेंस है तैंतीस सौ दस का। ट्रेंड पॉजिटिव है इसका, रखिएगा ख्याल। पेड सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट पे सारी जानकारी अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।